साहस, पराक्रम के ग्रह मंगल 1 मई 2024 को अपनी राशि मेष में जा रहे हैं और यहाँ पर वो रुचक नामक पंच महापुरुष योग का निर्माण करेंगे। इसका आप सभी 12 राशियों पर क्या प्रभाव होगा मैं बताऊंगा। मंगल यहाँ पर 1 जून 2024 से 12 जुलाई 2024 तक रहेंगे। मंगल धर्म का ग्रह है। मंगलम भगवान विष्णु, मंगलम गरुड़ध्वजा, मंगलम पुंडरीकाक्ष, मंगलम तनोहरि। यानी हर शुभ काम से पहले हम मंगल की कामना करते हैं। हर शुरुआत, हर शुभ शुरुआत से पहले मंगल शब्द आता है। तो मंगल सिपाही है जो हमारी रक्षा करता है बिना किसी दबाव के। जो सेना के अधिकारी हैं, जो सैन्य कर्मचारी हैं, चाहे पुलिस के अधिकारी हैं, सिक्योरिटी में हैं, वो हमारी रक्षा करते हैं। तो ऐसे ही मंगल भी हमारी रक्षा करता है। मंगल का रुचक योग राजयोग बनाता है। रुचक यानी रुचि, जो काम मन से किया जाए। तो मंगल हमारी इच्छा शक्ति है। जिसकी इच्छाएं पूरी नहीं होती वही व्यक्ति अपना अधूरा जीवन जीता है। तो जिसका मंगल मजबूत है वो अपनी इच्छाओं को पूरा कर पाता है। मंगल फ्री ग्रह है, मंगल को बांधना कठिन है, मंगल किसी से दबता नहीं है, मंगल स्वतंत्र है। मंगल क्रोध है, इच्छाओं का कारक है। मंगल काल पुरुष की कुंडली में पहले घर यानी मेष राशि का मालिक है और मंगल यानी राजा है। मंगल आप कह सकते हैं, यानी कह सकते हैं राजा का प्रमुख सेनापति है। प्रथम भाव यानी सर और, और सर में दिमाग होता है। प्रथम भाव कुंडली का क्या होता है? सर। यानी सर में क्या होता है? हमारा माइंड होता है। तो मंगल जो है क्या है? इंजन है, क्योंकि हमारे शरीर को चलाने के लिए हमारा दिमाग काम करता है। तो इंजन, हमारे शरीर का इंजन क्या है? दिमाग। दिमाग का इंजन जब इशारे देता है तो हाथ पैर और बाकी चीजें चलने लगती हैं। तो इसलिए मंगल जो है गाड़ी का इंजन है। अगर इंजन ही कमजोर होगा तो गाड़ी के डब्बे कभी नहीं चलेंगे। तो मंगल का ये परिवर्तन मेष राशि में आग का काम करेगा, यानी आपकी रुकी हुई चीजें चलने लगेंगी। यानी ये समय है चलने का, यानी कि आपके जीवन में जो रुकावट थी, ठहराव था, जो स्लोपन था, अब मंगल उसमें तेजी ले आएंगे। कुछ नया करने का समय है। विज्ञान के क्षेत्र में तरक्की होगी। इंजीनियर हो या डॉक्टर हो या सैन्य अधिकारी हो या वकील हो या हमारी रक्षा संबंधित कोई भी फील्ड में है जहाँ पे लोग आप लोगों की रक्षा करते हैं, चाहे हीलर हैं, डॉक्टर हैं, कुछ भी है, ऐसी फील्ड से जुड़े लोगों के लिए समय बहुत ही शानदार है। मंगल को भूमि सुत भी कहते हैं, यानी भूमि पुत्र भी कहते हैं। इस मंगल की उत्पत्ति जो है शिव जी के आंसू या शिव जी के पसीने से हुई थी। तो मंगल जो है रियल एस्टेट का भी कारक है। तो जो लोग रियल एस्टेट, जमीन जायदाद से जुड़े हैं उनके लिए भी शानदार समय है।
तो जो लोग भी बिल्डर हैं या रियल एस्टेट से जुड़े हैं, शानदार समय है। जो भी लोग पीएचडी करना चाहते हैं उनके लिए भी शानदार समय है। उच्च शिक्षा की प्राप्ति के लिए ये बढ़िया समय है, यानी विदेश जाकर हायर एजुकेशन आप ले सकते हैं। मंगल सेहत को भी ठीक करता है, तो मंगल हमारी इम्यूनिटी सिस्टम को भी मजबूत करेगा, जिससे हमें रोग नहीं होंगे, शत्रु नहीं आएंगे। मंगल बढ़िया है तो मंगल चीज़ों को जल्दी हील कर देता है, है ना। तो यानी अगर आपको कोई चोट चपेट बीमारी है तो उसको सही करने में मंगल आपकी अब मदद करेगा। मंगल अग्नि है, अगर मंगल को बिगाड़ दिया तो अग्नि का काम होता है जलाना, तो मंगल सब कुछ राख कर देगा। मंगल क्रोध है, कहते हैं क्रोध में ही व्यक्ति कुछ उल्टा सीधा बोल देता है, कुछ कर देता है, गुस्से में ही व्यक्ति तबाही का रास्ता ढूंढ लेता है। तो क्रोध पर कंट्रोल रखना होगा, क्रोध पर काबू रखना होगा। मान लीजिए किसी का मंगल राहु के साथ है तो अंगारक दोष बन जाएगा, तो ऐसे लोगों को थोड़ा ज्यादा सावधान रहना होगा, अपनी कुंडली देखनी होगी, गुस्से पर काबू पाना होगा। अगर आपकी जन्म कुंडली में मंगल अष्टम है तो भी आपको गाड़ी वाहन जुबान चलाते समय सावधानी रखनी होगी। अगर आपका अष्टम मंगल है तो पति पत्नी के बीच में भी तनाव हो सकता है। तो शनि और मंगल का संयोग भी हो रहा है। शनि, शनि और मंगल का संयोग कैसे हो रहा है? शनि की तीसरी दृष्टि मंगल पर पड़ रही है और मंगल और शनि आपस में मित्र नहीं है, तो विस्फोटक योग बन जाएगा, यानी परिवर्तन होगा, यानी कि ये समय परिवर्तन का है। दोनों ग्रह जो हैं स्वयं की राशि में हैं, तो थोड़ी सावधानी से आपको आगे बढ़ना पड़ेगा। मेष राशि का मंगल है, कुंभ राशि का शनि है, दोनों ही ग्रह अपनी ही राशि में हैं और इन दोनों राशियों के बीच में मीन राशि फंस गई, यानी दो पाप राशियों के बीच में मीन राशि का फंसना, यानी कि पाप कर्तरी योग में मीन राशि फंस गई। तो आप अपनी जन्म कुंडली को खोल कर देखिए, जिस भाव में आ, मीन राशि लिखी हुई है, यानी जिस भी भाव में मीन राशि आती है उस भाव से संबंधित उपाय करिएगा और उसमें कोई ग्रह बैठा है तो उससे भी संबंधित उपाय करिएगा, तभी आपके जीवन में मंगल का गोचर शुभ फल देगा। क्योंकि मंगल और शनि की राशियों ने मिलकर जुपिटर की राशि मीन को पाप कर्तरी योग में फंसा दिया। पाप कर्तरी का मतलब होता है कैंची, कै कर्तरी मतलब कैंची, यानी कि आपके शुभ फल कट जाएंगे, यानी शुभता में कैंची जैसे काट देती है ना वैसे कट जाएगा। ऐसी जुबान आपकी तेज चलने लगेगी कैंची की तरीके से तो फिर आपकी शत्रुता बढ़ जाएगी। तो आपको क्या करना है, ध्यान से सुन लीजिए। आपकी कुंडली में जहां पर भी मीन राशि आती है, जन्म कुंडली में जिस भाव में, मान लो पहले में है, दूसरे में है, सातवें में, जहां पर भी है, तो उस भाव से संबंधित उपाय करिए। पहली चीज वो भाव क्या चीज देता है उससे संबंधित। दूसरा, उसमें कोई ग्रह बैठा है तो उसका भी उपाय करिए। और मंगल के उपाय आपको क्या करने हैं वो मैं आपको आपकी राशि के अनुसार बताता रहूंगा। आपको अगर मेरी बात अच्छी लगी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन के बटन को दबा सकते हैं। और ये जानकारी चंद्र राशि और नाम राशि पर आधारित है। तो चलिए अब शुभारंभ करते हैं आपकी राशि से, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अब हम बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों के लिए ये कुंडली है, देखिए ध्यान से, मंगल कहाँ बैठे हुए हैं? पंचम भाव में। धनु राशि वालों के लिए मंगल बारहवें यानी विदेश यात्रा के भाव के स्वामी हैं और वर्तमान में पंचम भाव में बैठे हैं और पंचम का स्वामी पंचम में जा रहा है, तो मंगल कुछ मंगल करने आ रहे हैं, शानदार रिजल्ट देने आ रहे हैं। तो धनु राशि वालों के लिए मंगल जो है ना, बहुत बेहतरीन रिजल्ट ला रहे हैं, क्योंकि आपकी राशि के स्वामी बृहस्पति के परम मित्र हैं, तो परिणाम तो बेहतर होंगे ही होंगे। छात्र छात्राओं और विद्यार्थियों के लिए बढ़िया वक्त है। जो विदेश या विदेशी में विदेशी धरती पर जाकर आ, किसी स्कूल कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, उनके लिए शानदार वक्त है। अच्छे बड़े स्कूल कॉलेज में एडमिशन मिल जाएगा। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे बच्चों के लिए शानदार समय है। जो लोग कोचिंग सेंटर चलाते हैं, ट्यूटर हैं, जो लोग मोटिवेशनल स्पीकर हैं, या जो लोग इंस्टीट्यूट चढ़ा चलाते हैं, जैसे आईएएस बनने का, इंजीनियरिंग का, किसी भी तरीके की पढ़ाई का कोचिंग सेंटर या इंस्टीट्यूट चलाते हैं, या कोई लोग ऐसे इंस्टीट्यूट चलाते हैं जो कंपटीशन की तैयारी करते हैं, बैंक की तैयारी कर लो, इसकी तैयारी कर लो, उनके लिए बहुत बढ़िया समय है। सरकारी और प्राइवेट टीचरों को लाभ मिलने वाला है। आपकी हायर एजुकेशन के लिए बहुत अच्छा समय है। आपके बच्चों की स्टडी के लिए बहुत अच्छा समय है। विदेश जाकर विदेशी संस्थान से जुड़ने का बहुत अच्छा समय है। अपने ही देश में किसी बड़े संस्थान से जुड़कर पढ़ाई लिखाई के लिए अच्छा समय है। अगर आपकी कुंडली में दशा महादशा अच्छी चल रही है तो मनपसंद स्कूल कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा और जहां आप चाहते हैं वहां हो जाएगा। मंगल की दृष्टि ग्यारहवें भाव पर है, तो जो भी लोग नौकरी और व्यापार में हैं उनको पदोन्नति और तरक्की तो हंड्रेड परसेंट मिल रही है। पैसों में बढ़ोतरी हो रही है, खर्चे बढ़ रहे हैं, लेकिन खर्चे आनंद देंगे। सेहत पर ध्यान देना होगा। मंगल आपके अंदर आत्मविश्वास भर देगा, आपके अंदर एनर्जी भर देगा, आप जीवन के हर क्षण का आनंद लेते हुए आगे बढ़ेंगे। भौतिकवादी दुनिया में पैसा खर्च करेंगे, यानी इस समय में मंगल आपको इतना पैसा दे देंगे, इतनी सफलता दे देंगे, आपके पुराने दुखों को मिटा देंगे, आपकी पुरानी जिंदगी के जो दुख हैं उनको स्वाहा कर देंगे, और आपके पास पैसा भी होगा, दिमाग भी होगा, ताकत भी होगी। आप अपने लिए और अपने परिवार के लिए हर सुख जो पैसे से खरीदा जा सकता है वो खरीद लेंगे, और जो आप दे सकते हैं वो दे देंगे। तो बहुत ही वंडरफुल समय है आपके लिए। संतान को आपकी भाग्यशाली बनाएगा। अगर आपके बच्चे नौकरी ढूंढ रहे हैं तो उनको नौकरी मिल जाएगी। मंगल आपके, आप खुद नौकरी ढूंढ रहे हैं आपको मिल जाएगी, आपके बच्चों को भी मिल जाएगी। आपका करियर एकदम सेट हो जाएगा, पढ़ाई लिखाई में ऊंचाइयां छुएंगे। आपके बच्चों पर आपको गर्व होगा, आप कहेंगे मेरे बच्चे ने ये कमाल कर दिया। पांचवा घर सूर्य का भी है और सूर्य मंगल का प्राकृतिक मित्र है, तो आप किसी डॉक्टरी लाइन में हैं तो बहुत लाभ हो सकता है, टीचर हैं तो बहुत लाभ हो सकता है, इंजीनियर हैं तो बहुत लाभ हो सकता है, बैंक में जो लोग नौकरी के लिए ट्राई कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही बेहतरीन समय है। मंगल कह रहे हैं ना, मंगल आपको सुख देने आ रहे हैं, मंगल आपके सुखों को बढ़ा रहे हैं।
नीम का एक पेड़ या तो अपने घर में गमले में लगा लीजिएगा या किसी गार्डन में लगा दीजिएगा, उसको बड़ा करिए, पानी दीजिए। नीम, कड़वी नीम, तो कड़वी नीम को लगाना ही आपका सबसे बेहतरीन उपाय होगा। या आपके बड़े भाई हैं तो उनका ख्याल रखना भी आपके लिए बहुत अच्छा उपाय है। या मंगल मंगल को अच्छा रखने के लिए कहीं नीम का पेड़ लगा हो तो आप नीम के पेड़ को पानी भी दे सकते हैं। तो भाई कुल मिलाकर धनु राशि वालों के लिए ये समय बेहद बेहतरीन है। मंगल की कृपा आप पर बरस रही है और यकीन मानिए मंगल आपके पुराने दिनों के जो कष्ट थे, पुराने दिनों के जो स्ट्रगल थे, उसके आंसू पोंछने आ रहे हैं। मंगल आपको तरक्की देने आ रहे हैं। और आपकी जन्म कुंडली में सितारे मजबूत हैं तो आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। अगर जन्म कुंडली कमजोर है तो फिर कोई भी ग्रह आपकी मदद नहीं कर सकता, चाहे मंगल हो या शनि हो या गुरु हो। जब तक जन्म कुंडली मजबूत नहीं होगी तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो जन्म कुंडली को दिखाने के लिए और मजबूत बनाने के लिए आप दिए गए नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं। राधे राधे।